Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे some more questions on CHS entrance examination. Okay, question number 62 ये क्या कर रहा है, ध्यान समझिएगा। यहां पर है the diameter of a cylinder is 14 centimeter and its curved surface area is 220 centimeter square. 220 centimeter square. The volume of the cylinders is what? तो यहां पर पूछा है सिलेंडर का वॉल्यूम। ओके, तो डायमीटर दे दिया है आपका, तो डायमीटर से हमारा क्या मिल जाएगा, डायमीटर इक्वल टू होता है two R and two R equal to दे दिया है 14 सेंटीमीटर। ओके, तो यहां से आप पहले कैलकुलेट करेंगे आर रेडियस, रेडियस हो जाएगा 7 सेंटीमीटर, राइट। यहां पर दिया हुआ है कर्व्ड सरफेस एरिया, तो curved surface area is given as 220 centimetre square, और हम जानते हैं इसका होता है formula 2 pi r into h equal to 220 centimetre square. यहां से आप पहले एच निकालेंगे, एच क्योंकि एच हाइट नहीं दिया हुआ है, तो यहां से क्या हो जाएगा एच, एच इक्वल टू हो जाएगा 220 अपान 2 पाई आर, तो हो जाएगा 220 अपान 2 मल्टीप्लाइड बाई ये हो जाएगा 22 बाई सेवन इंटू आर। आर की वैल्यू क्या है, 7 है यहाँ पर, देखिए यहाँ पे हमने अभी निकाला आर की वैल्यू, तो यहाँ हो जाएगा 7 7 कैंसिल आउट हो जाएगा यहाँ पे। ओके, 7 यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा और आपको मिल जाएगा यहाँ से 22 भी कैंसिल हो जाएगा और ये मिलेगा 10 और 2 वन जा 2 और 2 फाइव जा 10, इट मीन्स आपको मिल जाएगा 5, 5 सेंटीमीटर। ये आपका क्या है, हाइट है। अब यहाँ पे निकालना है वॉल्यूम ऑफ द सिलेंडर्स, तो वॉल्यूम निकालने के लिए क्या करेंगे, पाई आर स्क्वायर एच, यही होता है वॉल्यूम का फॉर्मूला। यहाँ पर आप यूज कर लेंगे सारे, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका पाई की वैल्यू है 22 by 7 into r square, r square means 7 into 7 into height is here 5, so 7 one जा 7 and 7 one जा 7 and, uh, 7 5 जा 35, 35 into 22, what will be 35 into 22, let us see, 35 into 22, तो, uh, 5 to जा 10, 0 1 carry over and 5 and 2 add कर देंगे यहाँ पर 8 एट n to जा 8 टू जा 16, 16 1 17 का 7 1 carry over and 3 to जा 6 1 7 मीन 770। तो option A is the right answer. चलिए सॉल्व करते हैं question number means, uh, next question.
ओके, तो हमारे पास है नेक्स्ट क्वेश्चन 63। यहाँ पर है if y equal to a, दिया हुआ है यहाँ पर क्या, y equal to a and a is not equal to 0, the graph for this is, तो इसके लिए ग्राफ क्या होगा? तो आपको ये पता होगा कि y equal to a और a यहाँ पर क्या है, नॉट इक्वल टू 0 है, इट मीन्स 2 3 5 6 8 माइनस 1 माइनस 2 कुछ भी हो सकता है। तो जब ऐसा कुछ देता है तो हम क्या करते हैं, ध्यान दीजिएगा, हमारे पास जो ग्राफ बनेगा, एक्चुअली जब हम ये ड्रा करते हैं, हमारे पास ये हो गया कोऑर्डिनेट, तो यहाँ पर हम बोलते हैं इसको हॉरिजॉन्टल लाइन, इसको बोलते हैं हम लोग एक्स एक्सिस, ओके, और इसको बोलते हैं हम लोग वाई एक्सिस, ओके। तो यहाँ पे बोला है कि y इक्वल टू ए है, मीन्स x की वैल्यू कुछ नहीं दिया हुआ है, केवल बोला है कि y की वैल्यू समथिंग है, मीन्स y की वैल्यू या तो यहाँ हो सकती है या यहाँ हो सकती है, और x चाहे कुछ भी होगा वो y की वैल्यू यहीं पर होगी। सो y इक्वल टू ए मान लीजिए यहाँ पर a है, लेट्स सपोज दिस पॉइंट, ये जो पॉइंट है वो क्या है, a है। यदि ये पॉइंट a होगा तो हम, हमें y इक्वल टू ए मिल रहा है, मतलब कि इसका जो ग्राफ होगा वो ऐसा बनेगा। मीन्स हर पॉइंट पर आप x की वैल्यू यहाँ लोगे तब भी a मिलेगा y इक्वल टू, यहाँ लोगे आप x की वैल्यू तब भी मिलेगा a ही मिलेगा। मीन्स y इक्वल टू a है तो इसका ग्राफ जो होगा वो पैरेलल टू एक्स एक्सिस होता है, ठीक है, पैरेलल टू एक्स एक्सिस, और ऐसे ड्रा करते हैं हम लोग। जैसे मैं आपको कहूँ कि y इक्वल टू 2, इसका ग्राफ कैसे ड्रा करेंगे, तो यहाँ देखना पड़ेगा कि 2 कहाँ पर है। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर हो गया 1 और ये मान लीजिए कि आपका है 2, तो यहाँ पर जो ग्राफ बनेगा वो ये बन जाएगा। मीन्स एक स्ट्रेट लाइन होगी जो इस एक्स एक्सिस के पैरेलल होगी। तो यहाँ पर कौन सा आंसर हो जाएगा आपका 63 का, a line parallel to the x, to the x axis, आपका ऑप्शन जो है डी करेक्ट है ये। तो ये जो लाइन होगी y इक्वल टू ए वो पैरेलल टू एक्स एक्सिस होगी, that is the answer option D. और यदि ये दिया होता पैरेलल टू एक्स एक्सिस वाला कौन सा होगा, जब यहां पर लिखा होता x equal to something, x equal to मान लीजिए बी दिया होता, तब जाकर के जो है जो ग्राफ बनता है इसका वो पैरेलल टू वाई एक्सिस होता, ऐसे ग्राफ बनता, मतलब ऐसे, और ये पॉइंट जो होता वो होता बी। तो खैर समझ चुके हैं हम, चलिए सॉल्व करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके, तो अब आपके पास है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 65। तो ध्यान दीजिएगा, कह रहा है कि if six x minus six x plus one upon three plus one is equal to x minus three upon six, then the value of x is, हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो यहाँ पर ये इक्वेशन है linear equation in one variable, six x plus one upon three plus one is equal to x minus three upon six. क्या करना होगा, यहाँ पर हमें लेना पड़ेगा पहले एलसीएम सॉल्व करने के लिए। हम ले लेते हैं एलसीएम। एलसीएम क्या होगा, 6 और 3 का, यहाँ पे तो अपान 1 ही होगा, 6 ले लेते हैं। तो यहाँ पर 3 से डिवाइड करेंगे सिक्स में तो टू मिलेगा और टू से मल्टीप्लाई करते हैं ऊपर तो टू सिक्स ज़ा twelve, twelve x plus two plus one से डिवाइड करेंगे सिक्स में तो सिक्स मिलेगा और सिक्स वन जा six is equal to six से डिवाइड करेंगे यदि तो वन मिलेगा और ये एक्स माइनस थ्री ही रह जाएगा। अब ये नीचे वाला जो सिक्स है उसको इग्नोर कर दीजिए। ऐसा करने के बाद ये इसको इग्नोर कर दीजिए और यहाँ पे सॉल्व कर लीजिए इसको। इट इंप्लाइज यहाँ पे देखिए ट्वेल्व एक्स है और यहाँ पर एक्स है, इसको हम जो है एक साथ करेंगे, ठीक है। तो यदि हम लेफ्ट में लाते हैं तो ट्वेल्व एक्स माइनस एक्स हो जाएगा और जो नंबर्स हैं उनको राइट साइड में सॉल्व करते हैं तो टू और सिक्स कितना हो जाएगा, ये ये हो जाएगा एट। तो एट को हम भेज देंगे राइट हैंड साइड में, तो माइनस थ्री पहले से था, अब हो गया माइनस एट। यहाँ से मिलेगा इलेवन एक्स, यहाँ मिलेगा minus three minus eight means minus eleven. यहाँ से एक्स बराबर क्या मिल जाएगा, माइनस इलेवन अपन इलेवन, और ये कटेगा तो मिलेगा आपको माइनस वन। तो minus one is your right answer और ये माइनस वन यहाँ पर दिया हुआ है option B, option B is the correct answer. तो यहाँ पर मैंने सबका एलसीएम ले लिया है क्योंकि मुझे लगा कि सिंपल करने के लिए आपको जो है एक सबका ले लीजिए, आपको नहीं तो क्रॉस करना पड़ता, इस पूरे को इधर लेफ्ट में लाना पड़ता, फिर एलसीएम लेना पड़ता और सॉल्व करना पड़ता, जो कि लेंदी होता। तो यहाँ पर सिंपल करने के लिए आप दोनों का, तीनों का जो है एक ही साथ एलसीएम ले लीजिए और एलसीएम को बाद में इग्नोर कर दीजिएगा और ऊपर जो इक्वेशन बनेगा उसको सॉल्व कर लेंगे, आपका आंसर मिल जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। ओके, तो here is our next question. A period of four hours thirty minutes is what percent of a day? तो four hours and thirty minutes का जो पीरियड होता है वह एक दिन का कितना परसेंट होता है, तो कैसे निकालेंगे? तो हमारा यहाँ पर जो रिक्वायर्ड परसेंटेज हो जाएगा, रिक्वायर्ड परसेंटेज वो हम निकालेंगे इस तरीके से कि जो भी पीरियड दिया हुआ है उसको हम लिख देंगे यहाँ ऊपर, मीन्स टाइम पीरियड, और कितने का निकालना है, कितना मतलब ये जो है फोर आवर्स थर्टी मिनट जो है किसका परसेंटेज निकालना है, ये जो है कितने में परसेंटेज निकालना है वो नीचे लिखेंगे डिनोमिनेटर में। तो यहाँ पर लिखेंगे time in a day, time in a day. उसके बाद से हंड्रेड से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर लेंगे, क्योंकि जो फ्रैक्शन बनेगा, ये जो फ्रैक्शन बनेगा उसको परसेंटेज में कन्वर्ट करना पड़ेगा ना, क्योंकि हमें परसेंटेज निकालना है। ओके, तो टाइम पीरियड जो अभी दिया हुआ है फोर आवर्स थर्टी मिनट्स, तो फोर आवर्स थर्टी मिनट्स लिख सकते हैं four and half hours whole upon times time in a day. एक दिन में कितना टाइम होता है, तो ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं, तो ट्वेंटी फोर आवर्स ले लेंगे, ये कैंसिल आउट हो जाएगा और यहाँ पे तो हंड्रेड रहेगा ही। अब जो है क्या करना है कि यहाँ पर सॉल्व कर लेना है। देखिए टू फोर जा क्या होगा एट और eight plus one nine upon two, तो नाइन अपान टू ये हो जाएगा और whole upon twenty four upon one है ही। यहाँ वन से नाइन नाइन में मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन मिलेगा यहाँ पर और ट्वेंटी फोर इंटू टू अब यहाँ कैसे सॉल्व करते हैं तो थ्री, अच्छा हंड्रेड भी है यहाँ पर, याद रखिएगा, यहाँ इंटू हंड्रेड भी है, इंटू हंड्रेड भी है। ओके, यहाँ पर होगा थ्री थ्री जा नाइन एंड थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, राइट। एंड यहाँ से हो जाएगा टू से ये हो जाएगा, ये हो जाएगा फिफ्टी एंड टू से कटेगा तो टू फोर जा एट और ये हो जाएगा twenty five, twenty five three जा seventy five, seventy five upon four percent. Means इसको यदि हम डिवाइड करेंगे और निकालेंगे परसेंटेज के फॉर्म में तो मिलेगा आपको फोर वन जा फोर, फोर वन जा four, three thirty five, four, four nine जा अधिक हो जाएगा तो फोर एट जा, means eighteen whole three upon four percent, ये आपका आंसर आएगा, जो कि ऑप्शन ए करेक्ट है, राइट। तो ये तरीका होता है इस तरह का परसेंटेज निकालने का। यदि पूछेगा कि आ, कितने घंटे जो है एक दिन का कितना परसेंट होता है, मतलब जैसे समथिंग समथिंग आवर्स एक दिन का कितना घंटा होता है, या फिर ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन पूछ सकता है, कर सकता है कि आ, कह सकता है कि ट्वेंटी डेज, ट्वेंटी डेज पूरे वन ईयर का कितना परसेंट होता है, तो आपको ये करना पड़ेगा, ठीक है। वैसे पूछ सकता है आपका बहुत सारे, तो यहाँ पर देखिए वन ईयर को लिखना पड़ेगा three sixty five days, okay, या फिर जो भी देखना पड़ेगा क्वेश्चन में क्या कुछ बोला है, लीप ईयर के बारे में कुछ बोला है क्या, तो वहां पर थ्री सिक्सटी सिक्स डेज लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको करना होगा। चलिए सॉल्व करते हैं next question. Okay, here is our next question. The price of a watch inclusive of ten percent VAT tax is rupees eight hundred twenty five. What is its basic price? तो ध्यान दीजिएगा, बेसिक प्राइस जो भी होता है उसी प्राइस में ये वैट टैक्स को इंक्रीज करके हम न्यू प्राइस बनाते हैं। तो वही यहाँ बना है जो रुपीज एट हंड्रेड ट्वेंटी फाइव दिया हुआ है, वह बेसिक प्राइस में टेन परसेंट का वैट लगा करके दिया हुआ है, ठीक है। मतलब कि जब वैट लगाते हैं तो ये इसकी प्राइस जो है बेसिक प्राइस से इंक्रीज हो जाती है, मतलब बेसिक प्राइस कुछ और होगा। तो यहाँ पर पहले हम सपोज कर लेते हैं कि लेट जो बेसिक प्राइस है, let BP be X rupees, ठीक है, मान लेते हैं एक्स रुपीज है इसकी बेसिक प्राइस। तो यहाँ पर जो कंडीशन दिया हुआ है उसके अनुसार क्या हो जाएगा, एक्स में यदि हम इंक्रीज करेंगे एक्स का टेन परसेंट निकाल कर, ठीक है, एक्स का टेन परसेंट मतलब एक्स में मल्टीप्लाई कर देंगे टेन परसेंट से, मतलब टेन अपॉन हंड्रेड हो जाएगा ये। तो इतना जब ऐड करेंगे, देखिए एक्स में क्या किया हमने, एक्स का ही टेन परसेंट निकाल कर ऐड कर रहे हैं, यहाँ पर प्लस प्लस कर रहे हैं ना, यहाँ पर देखिए प्लस है, तो ये इक्वल हो जाएगा एट हंड्रेड ट्वेंटी फाइव के, यही दिया हुआ है क्वेश्चन में। तो आपको बताना है कि x क्या होगा, ये जो बेसिक प्राइस आपने माना है x, वो क्या होगा। चलिए सॉल्व कर लेते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो हंड्रेड इंटू एक्स कितना हो जाएगा, यहाँ पर एलसीएम ले लीजिए, तो आपका हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे इधर, या फिर आप पहले लिख लीजिए इसको इस तरीके से, एक्स प्लस ये जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा और ये हो जाएगा x upon x into one x upon x upon ten, यहाँ पे वन ले सकते हैं, equal to eight hundred twenty five. तो यहाँ पर एलसीएम लेंगे तो क्या मिलेगा, टेन मिलेगा और वन से डिवाइड करेंगे तो टेन ही मिलेगा और ये हो जाएगा टेन एक्स प्लस टेन से डिवाइड करेंगे तो वन मिलेगा, वन इंटू एक्स एक्स ही रहेगा, इक्वल टू हो जाएगा एट हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। अब यहाँ से मिल जाएगा इलेवन एक्स, इट इम्प्लाइज यहाँ मिल जाएगा इलेवन एक्स इक्वल टू, यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लेंगे टेन से, मिल जाएगा eight hundred, eight thousand two hundred fifty हो जाएगा। अब यहाँ पर हमें एक्स की वैल्यू बस निकालनी है तो डिवाइड कर दीजिए one two five zero upon eleven, eleven one जा इलेवन और यहाँ कटेगा इलेवन सेवन जा सेवेंटी सेवन, इलेवन सेवन जा सेवेंटी सेवन, थ्री टू फाइव बचा, फिफ्टी फाइव हो गया, इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव, जीरो बढ़ा देंगे क्योंकि जीरो बचा हुआ है यहाँ पर, तो आ जाएगा आपका सेवन फाइव जीरो रुपीज़। आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, seven five zero. Okay, this is the last question of this video. Okay, तो thank you so much. Subscribe कर लीजिएगा यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, क्योंकि ऐसे वीडियोस तभी आपको मिल पाएंगे और आप मेरे से कनेक्टेड रह सकते हैं तभी। Thank you again, bye.